मतलब जो थंबनेल है उसमें आपने देख लिया होगा कि आज हम लोग runner calculation के बारे में कुछ चीज़ें सीखने वाले हैं कि runner calculation में क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो उससे पहले हमको जानना पड़ेगा कि फीड सिस्टम क्या होता है, ठीक है। तो आज का वीडियो है या फिर आज की जो लाइव स्ट्रीमिंग है इसको कंप्लीट देखिए ताकि आपको समझ में आएगा कि किस तरह से आप किसी मोल्ड के अंदर, plastic mould के अंदर रनर के लिए कैलकुलेशन को कर सकते हो और जो रनर के डायमीटर को किस तरह से हमको सिलेक्ट करना है वो चीज़ आप जान सकते हो, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको कुछ कोर्स के बारे में बता देता हूँ। तो plastic mould design का कंप्लीट कोर्स अगर आपको करना है तो double eight seven one five double one nine seven five पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो whatsapp पे, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। अगर आप इंग्लिश के स्टूडेंट हो और इंग्लिश समझते हो तो आप इंग्लिश में भी इस कोर्स को कर सकते हो, अवेलेबल है। ओके, थर्टी डेज का कंप्लीट कोर्स है। ऑनलाइन लाइव लेक्चर भी इसमें प्रोवाइड कराता हूँ, live Google Meet classes, lecture recording, ten complete folder course, ठीक है, जिसके अंदर single cavity, multi cavity, split mould, slider mould, theory, calculation and the practice, जो कंप्लीट मोल्ड की प्रैक्टिस होती है वो चीज़ आपको इसके अंदर मिल जाती है, ठीक है। पाँच सौ रुपये इसका रजिस्ट्रेशन फीस है, तो ज्वाइन कर सकते हो five hundred rupees registration fees के साथ, जिसमें मैं आपको दो दिन का डेमो क्लास प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। Nx Unigraphics का कैड नॉलेज आपके पास होना जरूरी है। Nx Unigraphics का कैड नॉलेज नहीं है तो फिफ्टीन डेज का आप Nx Unigraphics का कोर्स कर सकते हो। ओके, तो जल्दी से जल्दी मुझे मैसेज कीजिए whatsapp पे ताकि मैं आपको सिलेबस और डिटेल सेंड कर सकूं, ठीक है। तो फीड सिस्टम के बारे में हम लोग देख लेते हैं जरा, चलिए। ओके, वन मिनट, ठीक है। तो फीड सिस्टम बेसिकली आप बोल सकते हो कि feed system is the combination of sprue, primary runner and secondary runner and the gate, ठीक है। फीड सिस्टम क्या होता है? स्प्रू, प्राइमरी रनर का, सेकेंडरी रनर, कोल्ड वेल और गेट, ये सभी का कॉम्बिनेशन होता है। तो बेसिकली ये वेस्ट मटेरियल होता है किसी भी मोल्ड के अंदर। ओके, ये क्या होता है? वेस्ट मटेरियल होता है। तो यहाँ पर स्प्रू, रनर और सब रनर और गेट जो ये है, ये इसको बोलते हैं फीड सिस्टम। क्यों? क्योंकि इससे यहाँ से मटेरियल को हम लोग फीड करते हैं या फिर आप मटेरियल को इसके अंदर डालते हैं मोल्ड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर एक स्प्रू होता है, तो स्प्रू के अंदर हम लोग टेपर एंगल को प्रोवाइड कराते हैं। टेपर एंगल जो स्टैंडर्ड होता है वो होता है टू डिग्री टू फाइव डिग्री। तो दो से पांच डिग्री तक का टेपर एंगल दिया जाता है ताकि कैविटी से इजीली इजेक्शन हो जाए, ठीक है। मतलब बोल सकते हो कि डी अटैच हो जाए, वहां से मशीन नोजल से उसको डी अटैच हम लोग आसानी से कर सके, इस कारण से हम इसको प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। चलिए, तो फीड सिस्टम आपको समझ में आया। यहाँ पर हम देखते हैं रनर के डायमीटर के लिए हमारे पास एक सिंपल सा फॉर्मूला है जिसको बोलते हैं D equal to W to the power one by two. W to the power one by two मतलब होता है zero point five. Okay, one by two का मतलब होगा यहाँ पर zero point five into L.
एल मतलब होता है रनर लेंथ, डब्ल्यू होता है part weight. Okay, L is equal to L to the power one by four. One by four means zero point two five. One को अगर आप फोर से आप डिवाइड करोगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव मिलेगा आपको, राइट। चलिए, तो मैं आपके पास एक कंपोनेंट बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको एक पहले डिफाइन कर देता हूँ। जो डी है वो क्या है, डायमीटर, डायमीटर है, ठीक है, डायमीटर ऑफ रनर। तो बेसिकली क्या है, वो क्रॉस सेक्शन है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ क्रॉस सेक्शन दिखा रहा हूँ कि किस तरह के क्रॉस सेक्शन एरिया को आप रनर के लिए ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पर है फुल राउंड, यहाँ पर है पैराबोलिक, यहाँ पर ट्रेपेजोइडल, वाइड ट्रेपेजोइडल, और यहाँ पर है हाफ राउंड और क्वार्टर राउंड। तो मैं आपको यहाँ पर दो डिफाइन करूंगा, फुल राउंड और हाफ राउंड को, ठीक है। देखो बेसिकली आप फुल राउंड के लिए ही डायमीटर को कैलकुलेट करते हो, डायमीटर को आप निकालते हो तो फुल राउंड के लिए ही निकालते हो, ठीक है। यहाँ पर अगर आप हाफ राउंड की बात करो तो यहाँ पर जो फुल राउंड के लिए निकलेगा ना, तो फुल राउंड के लिए जो डायमीटर आप निकालोगे वहां पर हाफ राउंड के लिए आपको उसको दुगना लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप हाफ राउंड के रनर को ले रहे हो, ठीक है। यहाँ पर अगर पांच का निकलेगा तो यहाँ पर आप कितना लोगे, टेन डायमीटर, ठीक है। यहाँ पर अगर फाइव का डायमीटर रहेगा, क्योंकि ये कैविटी और कोर दोनों तरफ रहेगा, तो यहाँ पर कितना लोगे आप, यहाँ पर लोगे टेन, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ये चीज हमने ले ली, इतना समझ में आया। तो बेसिकली यहाँ पर ट्रेपेजोइडल वाला जो एरिया दिख रहा है, ट्रेपेजोइडल को कभी भी आप इस तरह से शार्प एरिया में नहीं बनाते। आप इसको या तो पैराबोलिक बनाओगे या तो आप इसको राउंड बनाओगे, ठीक है। क्योंकि शार्प कॉर्नर अगर आप रखोगे यहाँ पर तो आपको उसको ईडीएम करवाना पड़ेगा, इलेक्ट्रोड ईडीएम करवाना पड़ेगा, मशीनिंग ज्यादा होगी, मशीनिंग ज्यादा होगी तो आपके मोल्ड की कॉस्ट ज्यादा होगी, राइट। चलो, तो इस डायमीटर के जो रनर डायमीटर का जो फॉर्मूला है इसको हम लोग एक बार फिर देख लेते हैं। W to the power zero point five into L to the power zero point two five, ठीक है, डिवाइड बाय थ्री पॉइंट सेवन। Okay, तो ये जो सिंपल सा फॉर्मूला है इससे आप रनर के डायमीटर को निकाल सकते हो। तो सबसे पहला वाला जो क्वेश्चन रहता है वो है वेट, कि पार्ट वेट आप कैसे निकालोगे, ठीक है। और उसके बाद है रनर लेंथ, रनर लेंथ आप कैसे निकालोगे। तो तब जब आपके पास ये दो वैल्यू होगी तभी आप डायमीटर को निकाल सकते हो, राइट। इतना समझ में आया, ठीक है। चलिए, तो हमारे पास एक कंपोनेंट अवेलेबल है, ठीक है, ये है हमारे पास कंपोनेंट। हमको इसका एक फोर केविटी मोल्ड को क्रिएट करना है। कितना? फोर केविटी मोल्ड को क्रिएट करना है। तो कंप्लीट लेक्चर को देखिए ताकि आप डायमीटर को निकालना सीख सको कि किस तरह से पार्ट वेट निकालते हैं और किस तरह से हम रनर की लेंथ को डिसाइड कर सकते हैं। लेंथ डिसाइड करने के बाद, वेट निकालने के बाद हम क्या करते हैं, हम डायमीटर को कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट। चलिए, तो अब एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं आपसे थोड़ा सा कन्वर्सेशन कर लेता हूं। आपको अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे यहाँ पर पूछ सकते हो। देख लेते हैं, सात व्यूअर हैं, सात लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हेलो लिख देता हूँ, ठीक है, तो आज टीचर्स डे भी है, तो अच्छी बात है कि आज के दिन मैं आपके लिए लेक्चर लेके आया हूं, तो कोई भी क्वेश्चन और क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। ठीक है, चलिए, और कोई भी क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। मैं अपने फ्रेंड लोगों को आप शेयर कर सकते हो किसी भी ग्रुप पे, जो आपके पास व्हाट्सअप ग्रुप है वहाँ पर आप शेयर कर दो। तो आज हम बहुत अच्छा लेक्चर लेके आए हैं। मैं फिर से थोड़ा सा रिवाइज कर दूंगा कि मैंने अभी क्या पढ़ा, क्या क्या पढ़ाया है। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी आप शेयर कर दीजिए व्हाट्सअप ग्रुप पे, जो कि भी आपके टेक, आपके टेक्निकल ग्रुप हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, आपके दोस्त हैं। अगर आपको यहाँ पर टॉप चैट में अगर आपको बात करनी है, मैसेज करना है, क्वेश्चन पूछना है, तो उसके लिए आपको आ, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ठीक है, अजय यादव जी बोलते हैं हाय सर, हेलो। ठीक है, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। जब आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तभी आप मैसेज कर सकते हो और मुझसे बात कर सकते हो। ठीक है, तो अपने दोस्तों को जल्दी से भेज दीजिए, या तो व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे कहीं पर भी आप सेंड कर सकते हो। लाइव लेक्चर चल रहा है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बार रिवाइज कर देता हूँ मैंने जो बताया है उसको मैंने क्या बताया है। बेसिकली फीड सिस्टम के बारे में हम लोगों ने बात करी है कि what is the feed system. Feed system, it is the combination of sprue, primary runner, secondary runner, gate and the cold well. Okay, so basically feed system क्या है, इन तीनों का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है, यहाँ पर हमने स्प्रू को देखा है कि स्प्रू का जो टेपर एंगल होता है वो कितना होता है, टू डिग्री टू फाइव डिग्री. ठीक है, दो से लेकर पांच डिग्री तक का टेपर एंगल। लेकिन बेसिकली ये भी एक क्या है, एक्सेप्शन है, आप बोल सकते हो कि स्प्रू का टेपर एंगल 1.5 डिग्री भी आप ले सकते हो, depend upon the complication of length of cavity. Okay, तो वहां पर डिपेंड करता है कि कैविटी का जो लेंथ वगैरह कितना होता है। ठीक है, चलिए चलिए यहाँ पर हम लोग बात करते हैं। तो मैंने आपको बताया रनर का डायमीटर। ठीक है, आप लोग अगर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे हो तो मैसेज का जवाब मैं आपको बाद में दूंगा जब लेक्चर खत्म हो जाएगा। ठीक है, लेक्चर के समाप्त होने पर ही मैं आपको वहां पर आंसर दे सकता हूं, तभी मैं आपको सिलेबस और सब चीज सब चीज डिटेल्स की सेंड करूंगा। ठीक है, चलो रनर का डायमीटर का मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया है जो कि है D is equal to W to the power one by two into L to the power one by four. One by two मतलब हुआ यहाँ पर zero point five, one by four मतलब हुआ यहाँ पर zero point two five. Okay, to the यहाँ पर डिवाइड करते हैं थ्री पॉइंट सेवन से। ठीक है, here D is the runner diameter in M M. Okay, remember that in mm, D is the runner diameter in mm, W is equal to part weight in gram and length is equal to runner length in mm. Okay, okay, चलो समझ में आया इतना। सब रनर डायमीटर बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, ये वाला जो है ये रनर है। ठीक है, इसको अगर मैं थोड़ा सा बड़ा करके अगर आपको दिखाऊं तो थोड़ा सा और आपको समझ में आएगा। ये जो है ये क्या है, रनर है, ये है स्प्रू, ये है रनर, ये है सब रनर। ओके, जो प्लस का निशान बन रहा है ना यहाँ पर, ये बेसिकली ये क्या है, सब रनर। ओके, चलिए यहाँ पर इसको मैं कर देता हूँ नीचे, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं, एक बार फिर से जाते हैं, ठीक है। सब रनर डायमीटर को अगर, अगर आपका कंपोनेंट छोटा है, मतलब आपका कंपोनेंट का अगर वेट जो है वो सात आठ ग्राम के अलावा बराबर है, तो वहां पर आप सेम रनर डायमीटर को यूज कर सकते हो, ठीक है। रनर का डायमीटर जो रहता है वो सब रनर का डायमीटर आप सेम कर सकते हो। लेकिन अगर आपका कंपोनेंट का वेट अगर ज़्यादा है और आपका कंपोनेंट का वेट ज़्यादा है और नंबर ऑफ कैविटीज भी फॉर एग्जांपल ज़्यादा है, तो वहाँ पर आपको उसको स्प्लिट करना पड़ेगा, ठीक है, in half half. For example अगर आपके रनर का डायमीटर अगर टेन एम एम है, ठीक है, मैं यहाँ पर एक नोटपैड की फाइल ले लूँ, आपको थोड़ा सा समझ में आएगा, ठीक है। तो अगर मान के चलो आपके पास टेन एम एम का अगर, अ, डायमीटर है, ठीक है, तो आप सब रनर के लिए आप यहाँ पर क्या ले सकते हो, सब रनर के लिए आप ले सकते हो फाइव एम एम, ठीक है, फॉर द सब रनर, ठीक है। और यहाँ पर रनर कितना रहेगा हमारा, टेन एम एम रहेगा, मेन रनर जो रहेगा हमारा टेन एम एम रहेगा, ठीक है ना। और अगर हमारा कंपोनेंट अगर छोटा है, ठीक है, मतलब फॉर एग्जांपल फाइव ग्राम, सिक्स ग्राम, सेवन ग्राम का अगर हमारा कंपोनेंट है, तो सब रनर को भी यहाँ पर हम लोग टेन एम एम ले सकते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया? चलो इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, थोड़ा सा समझ में आएगा आपको, ठीक है। चलिए इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ, फिर हमको नोटपैड की जरूरत पड़ेगी। चलो यहाँ पर ये चीज हो गई, ठीक है। तो इसको मैं आपको बोल रहा था, मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ कि किस तरह से हम इसको कैलकुलेट करते हैं। चलो तो यहाँ पर हमारे पास ये कंपोनेंट है, तो सबसे पहले देखते हैं कंपोनेंट का वेट, ठीक है। कंपोनेंट का वेट हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं। हमारे पास ये कंपोनेंट है, तो ये कंपोनेंट जो है सबसे पहले देखना पड़ेगा इसका मटेरियल कौन सा है। मटेरियल इसका जो है वो है पॉलीप्रोपिलीन, ठीक है। फॉर मेरे लिए मान के चलो मेरे लिए इसका पॉलीप्रोपिलीन है, आपके लिए अगर दूसरा कंपोनेंट लेना है तो आप वो कंपोनेंट ले सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलो इसका कंपोनेंट का जो वेट है वो ले लेते हैं कि ये पॉलीप्रोपिलीन है। चलिए तो पॉलीप्रोपिलीन ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं पॉलीप्रोपिलीन, तो उसके लिए मैं आपको थोड़ा सा एक चीज़ बता देता हूँ। आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा सॉलिड डेंसिटी, ठीक है। किस हर मटेरियल की एक सॉलिड डेंसिटी होती है या डेंसिटी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं solid density for the PP material, ठीक है। तो यहाँ पर पीपी मटेरियल डाल देता हूँ मैं, ठीक है। पीपी मटेरियल के लिए सॉलिड डेंसिटी कितनी होती है, what is the solid density for PP, zero point nine two gram centimetre cube होती है, ठीक है ना। तो ये सॉलिड डेंसिटी के ऊपर डिपेंड करता है उसका वेट, उसका मास, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर ये कितना है, तो सॉलिड डेंसिटी यहाँ पर डाल देता हूं मैं, कितना है 0.92, यहाँ पर क्लिक करते हैं और ओके कर देते हैं। अब इसका देखते हैं वेट कितना होगा, ठीक है। अगर मान के चलो यहाँ पर मैं जाता हूँ मेजर बॉडी में, इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ मैं मास, मास कितना आया 0.0051, कितना आया मुझे मेरा मास, यहाँ पर कर देता हूँ एक बार कंट्रोल ए करके डिलीट कर देता हूँ, 0.0051 ये आया, ठीक है। इसको आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई बाय 1000 कर दोगे, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय 1000 करोगे तो ये आपको कितना मिलेगा बताओ जल्दी, कितना मिलेगा जल्दी से बताओ। यू आर इंजीनियर ऑलरेडी, ठीक है, अगर आप इंजीनियर हो तो आप बता दो कितना मिलेगा। ये मिलेगा आपको 5.1 ग्राम, ठीक है, क्योंकि अभी ये क्या है, केजी में आ रहा है यूनिट, देख लेता हूं मैं एक बार, ये क्या है, केजी में यूनिट आ रहा है, 0.0051 केजी आ रहा है ना, तो इसको आप इंटू 1000 करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ग्राम में वैल्यू मिल जाएगी। जो मतलब बेसिकली क्या है, ये 5.1 ग्राम का पार्ट है। कितने का है, 5.1 ग्राम का पार्ट है। अब इतने जो ग्राम है तो बेसिकली 5.1 ग्राम का पार्ट है, तो इसको मैं करता हूं इंटू 2, क्या करता हूं इंटू, सॉरी 4 केविटी बना रहा हूं ना, तो इंटू 4, ठीक है। तो मुझे कितना क्या वैल्यू मिलेगी यहाँ पर बताइए जल्दी, ठीक है। यहाँ पर मैं देख लेता हूँ 5.1, मेरा गणित थोड़ा सा कमजोर है तो मैं यहाँ पर कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर लेता हूँ। आप, आपका अगर तेज है तो आप ऐसे ही बता दोगे कितना है, 20.4। तो यहाँ पर मैं इस वैल्यू को डालता हूँ 20.4, तो मेरे पार्ट का जो वेट आया वो कितना आया, 20.4। रिमेंबर दिस थिंग, ठीक है। यहाँ पर कितना आया कंप्लीट पार्ट वेट, ये कंप्लीट हो गया पार्ट वेट, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ केविटी कितनी थी, 4 केविटी थी ना, तो यहाँ पर पार्ट वेट कितना हो गया आपका 20.4, और इसकी यूनिट दे देता हूं ग्राम में, राइट। इतना समझ में आया, ठीक है। चलिए अब देखते हैं रनर लेंथ को हम लोग कैसे डिसाइड करते हैं। इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूं। रनर लेंथ को डिसाइड करने के लिए यहाँ पर, अच्छा इतना समझ में आया, सॉलिड डेंसिटी मिलेगी, किसी भी मटेरियल को सॉलिड डेंसिटी के ऊपर डिपेंड करता है उसका वेट कितना होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मान के चलो सॉलिड डेंसिटी में लेता हूं किसी मटेरियल के लिए, आ, बताइए एमएस मटेरियल की कितनी होती है, आप तो बात नहीं कर पा रहे हो मुझसे, कोई बात नहीं, कोर्स करोगे तभी बात कर पाओगे। एमएस मटेरियल के लिए होती है 7.82, ऐसी कुछ होती है 7.82, 7.85, एक रेंज होती है बेसिकली, थोड़ी सी रेंज होती है। यहाँ पर अगर आपको थोड़ा सा कंफर्म करना है कि क्या होती है तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ एमएस, तो हमारा जो गूगल भाई साहब हैं हमको सभी चीज़ बता देते हैं। 7.87, देखा 7.87 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है ना, मैंने थोड़ा सा गलत बताया था तो ये मत बोलना सर आपने थोड़ा सा गलत बताया था, ऐसा जरूरी नहीं है, डेंसिटी थोड़ी सी रेंज में होती है, कम ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। नहीं तो टीचर्स डे के दिन आप मेरे को बोलोगे कि सर आप गलत बता रहे हो, है कि नहीं। 7.87 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ओके। चलिए तो यहाँ पर अगर मैं 7.87 या फिर 7.85 अगर मैं वैल्यू को यहाँ पर डालता हूँ सॉलिड डेंसिटी में, देखो 7.85 एक एग्जांपल बता रहा हूँ आपको ताकि आप पता कर सको। तो यहाँ पर मैंने जब इसको 7.85 सॉलिड डेंसिटी दे दी ना, तो इसका मतलब मैंने इसको डिफाइन कर दिया कि ये जो कंपोनेंट है वो एमएस मटेरियल का है, किसका है, माइल्ड स्टील का है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मास देखूंगा ना मैं तो क्या मिलेगा मुझे को, यहाँ पर देखो zero point zero four three four three five three six K G, zero point zero four three. अच्छा इसको मैं अगर मैं कैलकुलेटर में देखता हूँ 0.043, ठीक है, इंटू 1000 करूंगा तो मुझे कितना ग्राम मिलेगा, मुझे मिलेगा यहाँ पर 43 ग्राम। और वो वाला जो कंपोनेंट था पहले जो प्लास्टिक का, वो कितना ग्राम का था, वो हल्का था 5.1 ग्राम का था ना, ठीक है ना। चलिए चलिए, और यहाँ पर एक चीज ध्यान दीजिएगा, जब भी Nx Unigraphics का आप इस्तेमाल करो, आप जो वेट निकालते हो वो निकालते हो, तो यहाँ पर वेट को सिलेक्ट मत कीजिएगा। वेट जो होता है ना वो 9.8 का गुणा हो जाता है, वेट न्यूटन में होता है। 9.8 का क्या हो जाता है, मल्टीप्लिकेशन हो जाता है, जिसको बोलते हैं ग्रेविटी, जिस पे हम लोग रहते हैं, अर्थ पे रहते हैं हम लोग तो उसकी ग्रेविटी होती है, ठीक है ना। मार्स पे, मार्स पे रहते हैं या फिर मून पे रहते हैं तो उसकी अलग ग्रेविटी होती है। तो बेसिकली ये वो वेट है इसमें 9.8 का गुणा हो जाता है, ठीक है ना। नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास में आपने ग्रेविटी पढ़ी होगी, वो चीज़ है। यहाँ पर देख लेते हैं मास, ठीक है, यहाँ पर हम देखेंगे मास, ठीक है, जिसके अंदर ग्रेविटी को हम लोग नहीं जोड़ते हैं। चलिए अब एक काम करते हैं, यहाँ पर मैं इसको मूव मूवमेंट देता हूँ। यहाँ पर मैंने एक पर्टिकुलर मूवमेंट दे दिया है। अब आप मान के चलो कि अगर ये किसी डाई का सेंटर है, ठीक है, अब हम लोग क्या निकाल रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर निकाल रहे हैं रनर की लेंथ को, रनर की लेंथ इन एम एम, ओके, रनर की लेंथ इन एम एम, ठीक है, ये निकाल रहे हैं हम। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैं Nx Unigraphics में फिर से जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैंने कंपोनेंट की एक पोजीशन दे दी है। तो कंपोनेंट की जो क्वाड्रेंट पॉइंट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होना चाहिए, कम से कम 20 एम की रखना चाहिए आपको, ठीक है। कंपोनेंट टू कंपोनेंट की जो डिस्टेंस होना चाहिए कम से कम 15 एम की डिस्टेंस होना चाहिए from quadrant point to quadrant point, okay. चलो इसको मैं कर देता हूँ चार कंपोनेंट, चार कंपोनेंट कर दिए मैंने, ठीक है। अब मैंने क्या कहा था आपको, एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट की जो दूरी होना चाहिए वो कितने, अब यहाँ पर चार कंपोनेंट है तो यहाँ पर मैंने सेम सेम डायमेंशन लिए है, क्यों, मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से ये चीज जरूरी है। मान के चलो यहाँ का जो सेंटर सीडी होगा, ठीक है, सीडी होगा, मतलब आप बोलते हो सेंटर जो कोऑर्डिनेट होते हैं इसके, जहां पर ये जो हो गए, ठीक है, इसको अगर मैं यहाँ मिरर कर दूं तो यहाँ पर मुझे वही कोऑर्डिनेट मिल जाएंगे, और इन दोनों को अगर मैं मिरर करता हूँ तो यहाँ पर मुझे वो कोऑर्डिनेट मिल जाते हैं। तो बेसिकली क्या होता है कि इसकी जब मैं क्योर और केविटी को बनाऊंगा या फिर मोल्ड को बनाऊंगा तो ये मुझे ईजी बनेगा, ईजी रहेगा मेरे लिए मैन्युफैक्चरिंग करना, या फिर किसी मैन्युफैक्चरर के लिए भी ये चीज़ ईजी रहेगी। नहीं तो मैन्युफैक्चरर लोग क्या है, बेसिकली आप बोल सकते हो कि मैन्युफैक्चरर लोग डिजाइनर को भला भरा बुरा बोलते हैं। उसका कारण यह है कि डिजाइनर लोग कुछ भी बना देते हैं, कुछ भी नहीं बनाना है दोस्तों, हमको मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से किसी भी डाई को क्रिएट करना है, ठीक है। ऑलवेज रिमेंबर वन थिंग, ठीक है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी आप मुझसे चैट पे बात कर सकते हो। तो इसकी रनर की लेंथ को देख लेते हैं। मैंने आपको बताया कि फ्रॉम सेंटर यहाँ से लेकर क्वाड्रेंट पॉइंट तक की जो डिस्टेंस होना चाहिए कम से कम बीस एम के डिस्टेंस होना चाहिए। यहाँ से लेकर यहाँ तक बीस एम की डिस्टेंस हो जाए। नंबर ऑफ कैविटी अगर ज्यादा होता है ना तो एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट के बीच की दूरी कम हो जाती है। यहाँ पर quadrant point to quadrant point यहाँ पर कितनी होती, पंद्रह एम एम की डिस्टेंस। अगर मैं आपको थोड़ा सा मूव करके दिखाऊं कंपोनेंट, यहाँ से मैं ले लेता हूँ डायनेमिक, और यहाँ पर ये देखो, तो ये जो डिस्टेंस होना चाहिए होना होती ना, तो ये पंद्रह एम एम होना चाहिए कम से कम quadrant point to quadrant point. लेकिन अभी क्या है, ये डाई के सेंटर में है, इस कारण से सेंटर से मैंने बीस एम एम के डिस्टेंस लिए। कितने लिए सेंटर से, बीस एम एम के डिस्टेंस, ओके, ठीक है। यहाँ पर बीस एम एम, यहाँ पर बीस एम एम, वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली बीस बीस एम एम लिए, ठीक है। चलिए अब एक काम करते हैं, इसको मैं क्या कर देता हूं, कोऑर्डिनेट पॉइंट से कोऑर्डिनेट पॉइंट को जोड़ देता हूँ, तो यहाँ पर रनर लेंथ बन गई, ठीक है। कुछ नहीं करा मैंने, रनर लेंथ बना ली। तो मेरे पास रनर लेंथ यहाँ पर आ चुकी है, जो कि एक स्टैंडर्ड रनर लेंथ बोल सकते हो आप, ठीक है ना। चलो रनर लेंथ बन गई यहाँ पर, ठीक है। अब देख लेते हैं यहाँ पर हमारे पास मटेरियल जो नोटपैड हमारे पास फिर से बोल लेते हैं। नोटपैड बड़ी कमाल की चीज़ है, मैं इसका बहुत इस्तेमाल करता हूँ, आप भी इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है। चलो तो नोटपैड में देख लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हमारे पास कंपोनेंट का वेट मिल गया ना कि वो ट्वेंटी पॉइंट फोर ग्राम है फॉर द फोर केविटी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर रनर लेंथ देखते हैं, रनर लेंथ टोटल यहाँ पर कितनी होगी। तो यहाँ पर जाएंगे हम लोग एनालिसिस में, मेजर डिस्टेंस में जाएंगे और यहाँ से देखेंगे लेंथ। लेंथ में जाके इस कर्व को सिलेक्ट करेंगे। देखो कर्व को सिलेक्ट करेंगे वन वन जीरो, ये भी सिलेक्ट करते हैं, सब रनर को भी इसमें इंक्लूड करना है और दोनों सब रनर को इंक्लूड करना है, including gate position. Okay, gate को भी आपको इंक्लूड करना है, ठीक है। पूरे को सबको कर लिया मैंने इंक्लूड। यहाँ पर मुझे कितना डिस्टेंस आई, one eighty nine, one eighty nine point nine, मतलब आप बोल सकते हो कि वन नाइनटी की लेंथ आ गई आपके पास, ठीक है ना, वन नाइनटी की लेंथ आ गई ना आपके पास। चलिए वन नाइनटी की लेंथ आने के बाद अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इस पर करते हैं, इसको क्लोज कर देता हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं कि यहाँ पर वन नाइनटी की लेंथ है। वन मिनट, नोटपैड की फाइल कहाँ गई, मेरी फेवरेट है। चलो यहाँ पर रनर लेंथ, रन लेंथ, ठीक है। थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पर डिस्टेंस दे दूँ तो आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। रनर लेंथ यहाँ पर कितनी हुई, वन नाइनटी, कितनी हुई एम एम में, है ना, वन नाइनटी एम एम में हुई, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, इसकी पावर लगानी है। इसकी पावर मुझे कितनी लगानी है, तो मैं फॉर्मूला पहले आपको बता दूं फॉर्मूला क्या है यहाँ पर, ठीक है। फॉर्मूला है W to the power zero point five into L to the power zero point two five, ठीक है ना। चलिए तो W, तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको W to the power, ठीक है। तो यहाँ पर W क्या है, वेट क्या है, यहाँ पर ट्वेंटी पॉइंट फोर है ना। तो यहाँ कैलकुलेटर का इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, मेरा गणित बहुत कमजोर है तो मैं यहाँ पर कैलकुलेटर का इस्तेमाल करूंगा। Zero twenty point four to the power क्या करूंगा मैं, टू दी पावर जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। कितना आ गया, फोर पॉइंट फाइव वन, ठीक है, फोर पॉइंट फाइव वन आ गया। चलो इसको कर देता हूँ और यहाँ पर लेते हैं फोर पॉइंट फाइव वन, ठीक है, और इसको करते हैं मल्टीप्लाई। चलिए उसके बाद देखते हैं रनर की जो लेंथ है वो कितनी है, रनर की जो लेंथ है वो कितनी है, रनर की लेंथ है वन नाइन्टी, तो वन नाइन्टी करते हैं वन नाइन जीरो, ठीक है, टू दी पावर यहाँ पर कितना हो गया, जीरो पॉइंट टू फाइव हो गया ना, वन बाय फोर है, जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है, थ्री पॉइंट सेवन हो गया। चलिए तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ थ्री पॉइंट सेवन, थ्री पॉइंट सेवन, ठीक है ना, थ्री पॉइंट सेवन हो गया। और यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज करते हैं एक बार, ब्रैकेट क्लोज, यहाँ पर भी करते हैं ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। यहाँ पर डिवाइड बाय कितना करेंगे, थ्री पॉइंट सेवन, चलिए अब एक बार इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं कि, कि कितनी इसकी वैल्यू आएगी। इसकी वैल्यू यहाँ पर फिर से मैं कैलकुलेटर का इस्तेमाल करूंगा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरा गणित थोड़ा सा कमजोर है। चलिए चल करते हैं 4.51, यहाँ पर क्या करना है हमको, मल्टीप्लिकेशन बाय 3.7, ठीक है, कितना आया 16.6 आया ना, डिवाइड बाय कितना करेंगे 3.7, ठीक है, we get the value 4.51, we get the value 4.51। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 4.51। तो बेसिकली ये क्या हुआ, ये हुआ इसका डायमीटर। तो यहाँ पर ये रनर के डायमीटर को हमने क्या कर लिया है, कैलकुलेट कर लिया है दोस्तों। तो यहाँ पर four point, four point five one आया ना, तो राउंड फिगर में आप यहाँ पर इसको क्या लिख सकते हो, यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो उसको बताइए। यहाँ पर आप इसको लिख सकते हो five M M, five point zero M M diameter, ठीक है। तो ये आ गया रनर डायमीटर, ठीक है। कितना आ गया समझ में सभी को, ठीक है। सिंपल था या कठिन था? इतना कठिन तो नहीं था दोस्तों, ठीक है। कितना आया वैल्यू 5.0, मतलब 5 एम एम का रनर डायमीटर यहाँ पर आ गया है। चलो हमने रनर डायमीटर को अगर कैलकुलेट कर लिया है तो यहाँ पर इसके रनर रनर डायमीटर को यहाँ पर मैं दे देता हूँ 4 कैविटी के लिए। चलिए दे देते हैं। तो यहाँ पर यह है हमारे पास ट्यूब, इसको करते हैं क्लिक, डबल क्लिक करते हैं, देखो 5 एम एम का डाया है, ओके कर देते हैं, ठीक है। फिर से और यहाँ पर दे देते हैं, सब रनर को भी दे देते हैं। तो यहाँ पर ये जो रनर डाया बन चुका है, ठीक है ना। तो ये बेसिकली ये जो रनर डायमीटर हमने जो लिया है ना, ये बेसिक कैलकुलेटेड है, क्योंकि ये आपका कभी भी गलत नहीं हो सकता। इसमें जब आपका मटेरियल अंदर जाएगा ना, उसके बाद जाने के बाद सब रनर के अंदर एंटर करेगा, उसके बाद ये कंपोनेंट के अंदर इंप्रेशन के अंदर जाएगा, तो बिल्कुल सही तरीके से फील होगा, ठीक है ना। कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई नहीं जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया? चलो और थोड़ा सा आगे भी कर लेते हैं। इसको कर दिया मैंने ऑफसेट। चलो यहाँ पर ही मैंने इसको भी ऑफसेट करा है, इसको भी थोड़ा सा ऑफसेट कर देते हैं, देखो, ठीक है ना। इसको मैंने ऑफसेट क्यों करा है, इसको ऑफसेट इसलिए करा है क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसको ऑफसेट करके यहाँ पर 2 या 3 एम एम का आपको थोड़ा सा ऑफसेट देना पड़ेगा, ताकि आप यहाँ पर गेट पोजीशन को दे सको, ठीक है। चलिए आप लोगों से थोड़ा सा बात कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि आपसे बात करने में थोड़ा सा मुझे भी अच्छा लगता है। देख लेते हैं 1 मिनट। चलिए बताइए कोई क्वेश्चन और क्वेरी अगर आपको हो। Good evening brother, okay brother Anil Gautam ji, good evening, very good evening. When time you come live on YouTube? ऐसा कोई फिक्स टाइम नहीं हो पाता मेरा, तो बेसिकली मैं छः साढ़े छः बजे आ, कोशिश करता हूँ या 7 बजे तक कोशिश करता हूँ कि मैं ऑनलाइन हो जाता हूँ, ठीक है। चलिए, तो आपको कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे यहाँ पर पूछ सकते हो, और लेकिन उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए और यहाँ पर देख लेते हैं। चलो इतना समझ में आया, रनर के कैलकुलेशन समझ में आया आपको कि रनर को किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो रनर का डायमीटर किस तरह से हम निकालते हैं, तो ये चीज़ आपको समझ में आई, ठीक है ना, किस तरह से हमने फॉर्मूले का इस्तेमाल करके रनर को कैलकुलेट किया है। यहाँ पर क्रॉस सेक्शन में आपको बता रहा था फुल राउंड, और यहाँ पर हाफ राउंड। अगर फुल राउंड आपका यहाँ पर पाँच एम एम का डाया आया है ना, तो यहाँ पर आपको हाफ राउंड के लिए टेन एम एम का डाया लेना पड़ेगा, because you are, uh, here taking a radius, radius of runner cross section, ठीक है ना। यहाँ पर क्या आप रेडियस ले रहे हो ना, ठीक है। और यहाँ पर ट्रेपेजॉइडल आप नहीं लोगे, शार्प एजेस क्यों बनाओगे, शार्प एजेस बनाने से मतलब ही नहीं बनता। आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको वैसे भी, अ, रेडियस देनी पड़ेगी, तो इससे अच्छा आप पैराबोलिक या फिर आप क्या बनाओगे, फुल राउंड को क्रिएट करोगे, ठीक है ना। चलिए उसके बाद यहाँ पर देखते हैं बैलेंस रनर। देखो आपको किसी भी, अ, बेसिक, बेसिकली बैलेंस रनर होता क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। देखो यहाँ पर जब नंबर ऑफ फोर केविटी यहाँ पर आपको दिख रही है, ठीक है, यहाँ से जब मटेरियल जब इंटर करेगा अंदर साइड, अंदर से अगर यहाँ से इंटर करेगा तो ये जो मटेरियल इसके अंदर जाएगा वो कैसे जाएगा, यूनिफॉर्मली जाएगा, क्योंकि वो यहाँ पर भी जाएगा, यहाँ पर भी जाएगा, और फिर सभी कंपोनेंट एक साथ भरेंगे। तो बेसिकली सभी कंपोनेंट एक साथ फील हों और एक साथ अगर फील होने को ही बेसिकली रनर बैलेंसिंग बोलते हैं। तो रनर को अगर आप बैलेंस करोगे तो सभी कंपोनेंट एक साथ फील होंगे, ठीक है ना, तो उसी को बोलते हैं रनर बैलेंसिंग। बेसिकली अगर हमारे कंपोनेंट का जो वेट है या फिर जो साइज है वो अलग-अलग है, ठीक है ना, तो हम रनर की साइज को और रनर के डायमीटर को, रनर की लेंथ को हम लोग चेंज करके हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं ताकि हमारे सभी कंपोनेंट एक साथ बनाएँ। तो इसका एक मैं बहुत अच्छा एग्जांपल बता देता हूँ। यहाँ पर ये सी ए वाले जो रनर है ये सिंपल रनर है, एक स्टार रनर या फिर इनलाइन रनर या फिर ये जो रनर आपको दिख रहे हैं सिंपल रनर है, एक जैसे कंपोनेंट के लिए यूज होते हैं। लेकिन अगर आपके पास फैमिली मोल्ड है, फैमिली कंपोनेंट है, जो बहुत सारे कंपोनेंट है एक साथ अगर बनाना है तो उसके लिए आपको रनर के साइज को या फिर रनर के डायमीटर को और लेंथ को कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है ना, उसके वॉल्यूम को देख के आपको उसको कंट्रोल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ, वन मिनट। तो यहाँ पर हमारे पास ये रहा एग्जाम्पल, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा है ये कंपोनेंट, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या करा है, इसकी स्पीड को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर हमारे पास दो कंपोनेंट है ना, तो देखो यहाँ से मटेरियल एंटर कर रहा है, यहाँ पर हमारे पास दो कंपोनेंट हैं अलग-अलग वेट के, ठीक है, इसका वेट थोड़ा सा कम है, इसका वेट थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है ना, इसमें पूरा मटेरियल भरा हुआ है, देखो इसका वेट। तो इसके बेसिकली फ्लो को कंट्रोल करने के लिए हमने इसका डायमीटर को इंक्रीज कर दिया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या करा है, इसके डायमीटर को हमने, हम लोगों ने कम करके रखा है ताकि मटेरियल जल्दी यहाँ पर पहुंचे। गेट के साइज दोनों के एक है, यहाँ पर गेट के जो साइज है ना दोनों के क्या है, एक है। यहाँ पर देखो स्पीड से जा रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा कम स्पीड से जा रहा है ताकि ये मटेरियल धीरे भरा है और यहाँ पर मटेरियल जल्दी भरा है, ठीक है ना। तो इस तरह से इसको हम कंट्रोल करके रनर बैलेंसिंग को कर सकते हैं इन द फैमिली मोड, ठीक है। इतना समझ में आया, ठीक है, आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए मैं आपको कोर्स के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, बता देता हूँ। runner calculation को आप फिर से एक बार देख लीजिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो। कम plastic mould का कंप्लीट Design का कोर्स करना है तो double eight seven one five double one nine seven five पर मुझे मैसेज कीजिए। अगर mold design Nx Unigraphics सीखना है तो पहले आप Nx Unigraphics को सीख लीजिए, फिफ्टीन डेज का कोर्स है इसका, इसको कर सकते हो, जिसके साथ मैं 8 फोल्डर कोर्स भी प्रोवाइड कराता हूँ। 30 डेज का live lecture, live online lecture classes होती है। बेसिकली मैं ही इस क्लास को कंडक्ट कराता हूँ। अगर आपको मेरे को पढ़ा, मेरा पढ़ाने का तरीका अगर अच्छा लगता है तो आप मुझसे ही पढ़िए, सबसे अच्छी बात होती है, ठीक है ना। तो 500 रुपीज़ का रजिस्ट्रेशन फीस है बेसिकली, और लिमिटेड सीटें हैं क्योंकि मैं एक बैच में सिर्फ 10 स्टूडेंट को लेता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं लेता। उसके बाद फिर मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है, और आप मुझे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, जिससे आपको इसकी इन्फॉर्मेशन मिल सके। चलिए, और डिटेल मैं आपको सेंड कर दूंगा और साथ में आपको सिलेबस भी सेंड कर दूंगा, ठीक है ना। चलिए आपसे थोड़ा सा कन्वर्सेशन कर लेते हैं, क्योंकि हर लेक्चर के बाद में मैं आपसे थोड़ा सा बातें करता हूँ, क्योंकि आपसे बातें करने में थोड़ा सा अच्छा लगता है। चलिए, कोई चीज़ है, how can I define gate point of cavity. Basically gate point, देखो गेट पॉइंट डिपेंड करता है कंपोनेंट की ज्योमेट्री के ऊपर, है ना। मोनू कुमार जी पूछ रहे हैं कि गेट को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे। तो बेसिकली गेट को डिफाइन करने के लिए कंपोनेंट की ज्योमेट्री के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये देखिए, जैसे कि मान के चलो हमारे पास यहाँ पर एक ये डायफ्राम गेट है, तो डायफ्राम गेट बेसिकली क्या होता है, एक रिंग गेट की तरह का होता है। रिंग गेट एक अलग से होता है, लेकिन यहाँ पर एक रिंग गेट की तरह, अगर कंपोनेंट हमारे पास होलो है, सिलेंड्रिकल कंपोनेंट है और अंदर से होलो है, तो हम वहाँ पर डायफ्राम गेट या फिर रिंग गेट का यूज करते हैं। अगर हमारे पास सरफेस एरिया ज्यादा है तो हम फिल्म गेट का यूज करेंगे, ठीक है ना। अगर हमको एक पिन पॉइंट गेट का यूज वहां करते हैं जहां पर तुरंत डिगेटिंग हो जाए किसी भी कंपोनेंट से, किसी भी कंपोनेंट से आसानी से डिगेटिंग हो जाए उस कंपोनेंट की, फीड सिस्टम की और गेट की, तो वहां पर हम पिन पॉइंट गेट यूज करेंगे ऑटोमेटिक डिगेटिंग के लिए, ताकि कंपोनेंट इजेक्ट होते समय ही, इजेक्ट होते समय ही रनर से, फीड सिस्टम से, गेट से क्या हो, कंपोनेंट अपने आप इजेक्ट हो जाए। तो उसके लिए हम लोग सबमरीन गेट का इस्तेमाल करते हैं और उसी के लिए हम हुक गेट का इस्तेमाल भी करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर डिपेंड करता है कंपोनेंट की ज्योमेट्री के ऊपर। Basically gate, gate selection is depend upon the component geometry, okay. चलिए और देखते हैं कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए कोई भी क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप मुझसे यहाँ पर फोन को यहाँ पर पूछ सकते हो, ठीक है। बताइए मोनू कुमार जी आपको, हाँ ठीक है, ओके, आपको समझ में आया, okay very good, welcome, okay, thank you very much for the teacher day, ठीक है। कोई क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Rupesh Yadav ji thank you very much, ठीक है। अगर आपको मुझे यहाँ पर सपोर्ट करना है तो यहाँ पर सुपर स्टिकर और सुपर चैट है, इसका इस्तेमाल करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है, जिससे चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट होगा और साथ में मैं अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेके आ सकता हूँ जो कि टेक्निकल एस्पेक्ट से या फिर इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए रहेंगे। और मैं जॉब प्रोवाइड भी कराता हूँ। अगर आपको कोई भी जॉब वगैरह के लिए मैं प्लेलिस्ट लेके आने वाला हूँ बहुत जल्दी, वहाँ पर वैकेंसी वगैरह भी मैं निकालने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। जब आप मुझे सपोर्ट करोगे, जब मेरे सब्सक्राइबर होंगे, जब आप लोग मुझे सुनोगे, तभी मैं उसके लिए इंकरेज हो पाऊंगा, राइट।
चलिए बताइए कोई क्वेश्चन क्वेरी अगर आपको हो तो, ठीक है। आपके डाउट वगैरह यहाँ पर होना चाहिए था। runner calculation मैंने आपको पूरा बताया कि किस तरह से रनर को हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। आई होप आपको ये वाली चीज़ समझ में आई होगी। मैं फिर से आपके सामने रख के देखता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हमने नोटपैड खोला था, नोटपैड को मैंने हटा दिया है क्या, नहीं हटाया, ठीक है। ये देखो, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आई होगी कि किस तरह से हम लोग कैलकुलेट करते हैं किसी भी रनर के डायमीटर को, ठीक है। रनर का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है, डायमीटर को कैलकुलेट करने के लिए हमको रनर लेंथ की जरूरत पड़ती है और साथ में हमको वेट की जरूरत पड़ती है of component. Number of PBT यहाँ पर 4 थी, तो उसके लिए मैंने आपको एग्जांपल देके बताया कि यहाँ पर 20 ग्राम का इसका वेट हो गया और रनर लेंथ कितनी हो गई, 190 हो गई, ठीक है। तो ये जब हमारे पास वैल्यू है तो हम लोग क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, एक फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे ये वाले का, d is equal to W to power one by two मतलब होता है zero point five into L, one by four मतलब होता है जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है ना, ठीक है, divide by three point seven. Here d is equal to runner diameter, W is equal to part weight into gram in gram, L is equal to runner length in M M, okay. चलिए रुपेश यादव जी, अ, सर मैंने आपका कोर्स लिया था, ओके वेरी गुड, ठीक है। कोई भी अगर क्वेश्चन क्वेरी हो रुपेश यादव जी आप तो आप मुझसे क-, क-, पूछ सकते हो, क्योंकि हमारे सभी लाइव लेक्चर रहते हैं, ठीक है। और कोर्स में भी, अ, जो लेक्चर रहते हैं वो लाइव लेक्चर ही रहते हैं, ठीक है। कोर्स में भी लाइव लेक्चर गूगल मीट पे ही प्रोवाइड कराता हूँ, वहाँ पर आपको कोई भी क्वेश्चन। हाँ Pankaj Kumar ji, I want to do, uh, join NPD classes. NPD, uh, course मैं बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। New product development and design, new product design and development का कोर्स कंप्लीट रहेगा, जिसके अंदर हम लोग प्लास्टिक कंपोनेंट को डिजाइन करेंगे, साथ में शीट मेटल के कंपोनेंट को, रबर के कंपोनेंट को, एल्यूमिनियम के कंपोनेंट को डिजाइन करना सीखेंगे और उसके टॉलरेंस देखेंगे किस तरह से पार्ट में किस तरह से टॉलरेंस लिया जाता है, आईएसओ स्टैंडर्ड का किस तरह से यूज किया जाता है फॉर डिजाइनिंग अ कंपोनेंट, एंड साथ में कुछ टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट को भी हम लोग देखने वाले हैं, जैसे कि सोलेनाइड वॉल्व और मोटर डिजाइन और साथ में, आ, और जो बैटरी होती है उसका मैकेनिज्म किस तरह से होता है, कुछ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट को भी हम साथ में देखेंगे, ठीक है ना। सुरेंद्र नचन जी बोल रहे हैं सर मटेरियल के लिए ये फॉर्मूला लागू है क्या? मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है। वेरी गुड सुरेंद्र नचन जी, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, इसका आंसर देने में मुझे भी बहुत मजा आएगा। तो चलिए देखते हैं, मैं भी लूंगा NPD course, of course Rupesh Yadav ji आप लीजिएगा। Pankaj Kumar, how many days NPD जो कोर्स रहेगा वो रहेगा मे, मे बी, मे बी 45 डेज का वो कोर्स रहेगा कंप्लीट, ठीक है। ऑनलाइन लाइव लेक्चर रहेंगे उसके अंदर। और मैं आपसे कहना चाहूंगा, पंकज कुमार जी ने, अ, किसने पूछा था मुझसे क्वेश्चन, सुरेंद्र नचन जी ने, अ, सर मटेरियल के लिए ये फॉर्मूला लागू है क्या? ऑफकोर्स ये मटेरियल के लिए फॉर्मूला लागू है, लेकिन आपको यहाँ पर मैं एक्सेप्शन बता देता हूँ कि एक्सेप्शन उसके लिए क्या होगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने जो आपको डायमीटर का फॉर्मूला बताया है, तो यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल पीपी मटेरियल है, पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल है। अगर पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल के लिए अगर आपने ये चीज निकाली है, ये डायमीटर अगर आप लोगों ने कैलकुलेट किया है, तो यहाँ पर आपको क्या होगा बता देता हूं मैं एक और, मुझे एक आपको एक स्लाइड बताना पड़ेगी उसके लिए, ठीक है। तो स्लाइड मैं आपको बता देता हूँ एक, वन मिनट। तो यहाँ पर मेरे पास एक स्लाइड है, अ, ये वाली प्लास्टिक मटेरियल की। तो यहाँ पर है ना, थर्मोप्लास्टिक मटेरियल को ही बेसिकली हम लोग इंजीनियरिंग मटेरियल बोलते हैं। We all know about the thermoplastic material. तो यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर मैंने आपको बताया पीपी मटेरियल, पीपी मतलब होता है पॉलीप्रोपिलीन। तो पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल और पीसी मटेरियल, इन दोनों के बीच में एक एक्सेप्शन मान के चलिए आप, ठीक है ना। अगर पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल के लिए अगर आपने अगर कोई रनर का डायमीटर निकाला है और आप वहां पर यूज करने वाले हो पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल का, ठीक है ना। चलिए तो मैं यहाँ पर आपको एक ये मान के चलो ये वाला जो मटेरियल है ये क्या है, पॉलीप्रोपिलीन मटेरियल है, लेकिन कस्टमर अगर इसकी जगह अगर पीसी मटेरियल यूज कर लेता है तो पीसी मटेरियल इस रनर डायमीटर में और गेट कैलकुलेशन के अंदर इसके अंदर वो जा नहीं पाएगा। वो क्या है, वो रनर में ही रुक जाएगा और कंपोनेंट के अंदर वो भर नहीं पाएगा मटेरियल को, ठीक है। क्योंकि इसका कारण ये है, पीसी जो मटेरियल होता है पॉलीकार्बोनेट पीपी से गाढ़ा होता है। मतलब आप बोल सकते हो कि अगर पीपी मटेरियल के लिए आपने रनर का डायमीटर अगर पांच एम एम लिया है ना, तो पीसी मटेरियल के लिए आपको वही टेन एम एम लेना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली ये एक मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से एक चीज है, आप इसको ध्यान में रखिएगा कभी भी, क्योंकि यहाँ पर विस्कोसिटी का बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, ठीक है। इसीलिए जब हम गेट को कैलकुलेट करते हैं ना, तो गेट को कैलकुलेट करते टाइम हम एक मटेरियल कांस्टेंट को लेके चलते हैं, ठीक है। बता देता हूं मैं एक बार, लेकिन जब आप कोर्स करोगे ना तब आपको थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन पता चलेगा कि क्या चीज होती है। तो यहाँ पर देखो, जैसे कि फॉर एग्जांपल एज गेट है, तो यहाँ पर एक मटेरियल कांस्टेंट होता है। देखो यहाँ पर पी एस पॉलीस्टेरिन, ठीक है, पीई पॉलीथिलीन, यहाँ पर हर मटेरियल के लिए जैसे पीपी एक कैटेगरी है तो इसके लिए 0.6, 0.7, 0.8 और 0.9। बेसिकली ये एक मटेरियल कांस्टेंट है। ये मटेरियल कांस्टेंट को आप लेके चलोगे तभी आप हाइट और विड्थ बेसिकली ये चीज आप निकाल सकते हो, गेट की हाइट और विड्थ, या फिर आप बोल सकते हो कि गेट का डायमीटर को अगर आप वहां पर अलग वो यूज कर रहे हो तो वहां उसको निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये मटेरियल कांस्टेंट के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा हमको जब कैलकुलेट करते हैं ना तो ये सभी चीजें हमको देखनी पड़ती है। दैट्स वाई मैं आपको ये चीज कहता हूं कि आप कोर्स को ज्वाइन कीजिए ताकि आपको मोल्डिंग के बारे में अगर इंटरेस्ट है तो आप उसको अच्छे से सीख सको, ठीक है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कोई क्वेश्चन क्वेरी अगर आपके पास और हो तो देखते हैं। Okay, I will join Pankaj Kumar, thank you so much, आप ज्वाइन कीजिए ऑफ कोर्स, ठीक है। विस्कोसिटी पीसी की पीपी से डबल होती है, yes of course Rupesh Yadav ji, यहाँ पर पीसी की जो विस्कोसिटी होती है वो पीपी से डबल होती है, इस कारण से हमको उसका डायमीटर क्या होता है, ज्यादा लेना होता है, ठीक है ना। अ, यहाँ पर सब मटेरियल के लिए रनर फॉर्मूला लागू है क्या, तो ये चीज आपने पूछी थी, गुड वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ पर रनर का डायमीटर जो आप निकालते हो वो सब मटेरियल के लिए लागू होता है, लेकिन पीसी एक एक्सेप्शन है, पॉलीकार्बोनेट एक एक्सेप्शन है, जैसा मैंने आपको बताया है, ठीक है। चलिए Vicky, how to design all parts of mould including ejection and cooling all plates assembly to, how to design all parts of mould. Basically देखो, ये जो कंप्लीट मोल्ड अगर आपको डिजाइन करना है तो उसके लिए आपको कंप्लीट कोर्स को करना पड़ेगा, तब आपको एक एक चीज में स्टेप बाय स्टेप बता सकता हूँ। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि अगर मान के चलो ये मेरे पास है, तो ये मोल्ड का अगर सभी पार्ट्स अगर आपको डिजाइन करने हैं, सभी ये चीज डिजाइन करना है, तो इसके लिए स्टेप बाय स्टेप हमको जाना पड़ेगा कि कोर और केविटी को कैसे, कैसे साइज लेंगे, लेंथ और विड्थ को कैसे डिसाइड करते हैं, लेंथ और विड्थ को डिसाइड करने के बाद आपने कंप्लीट मोल्ड की हाइट कैसे डिसाइड करेंगे, क्योंकि ये कंप्लीट मोल्ड बेस की एक एक हाइट डिपेंड करती है कंपोनेंट की ज्योमेट्री के ऊपर कि कंपोनेंट की ओवरऑल लेंथ, विड्थ और हाइट कितनी है, ठीक है ना, उसके ऊपर डिपेंड करेगी। उसके बाद भी इसके अंदर इजेक्शन के लिए मैकेनिज्म लगते हैं, जैसे कि स्लाइडर, लिफ्टर, ये सभी मैकेनिज्म लगेंगे, तो उसी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अच्छा, आज का जो लेक्चर था, आज का लेक्चर था वो runner calculation का, ठीक है। तो आपको आज का runner calculation का समझ में आया कि रनर को, हाँ, रखे डायमीटर को आप किस तरह से कैलकुलेट करते हो, ठीक है ना। तो ये वाला फॉर्मूला आप ध्यान रखिएगा कि रनर के डायमीटर को आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन उसके साथ भी हमको बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। तो जब भी, भी आप मोल्ड को डिजाइन करते हो तो मोल्ड को डिजाइन करते समय एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा कि विदाउट कैलकुलेशन कभी भी मोल्ड को डिजाइन नहीं किया जाता। अगर विदाउट कैलकुलेशन अगर आप मोल्ड को डिजाइन करोगे तो बहुत सारे प्रॉब्लम आने वाले हैं, आपकी डाई खराब हो जाएगी। उसके लिए आपको कंप्लीट कैलकुलेशन, थ्योरी, सभी चीजें सीखना पड़ेगी, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, और कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे बताइए, कोई भी अगर आपको क्वेश्चन क्वेरी है। हेमंत, कोर्स की फीस कितनी है सर? कोर्स की फीस के लिए आपको मुझे मैसेज करना पड़ेगा हेमंत जी, तो मैं आपको बता दूँगा, लेकिन मैं आपको ये भी बता सकता हूँ पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है, जिसमें मैं आपको दो दिन का डेमो क्लास प्रोवाइड कराऊँगा, ठीक है। भावेश मिश्रा जी, मोशन एनालिसिस कैसे करते हैं सर? मोशन एनालिसिस मैं आपको बताऊँगा बहुत जल्दी, मैं आपके लिए वीडियो लेके आने वाला हूँ even motion analysis, motion simulation के लिए, और साथ में मैं आपके लिए फ्लो एनालिसिस मोल्ड के लिए भी बहुत जल्दी वीडियो लेके आने वाला हूँ, लेकिन उसके लिए आपको मुझे सपोर्ट करना पड़ेगा ताकि चैनल की ग्रोथ हो सके, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर मैं आपको तब तक डिटेल आपको बता देता हूँ। मोर को, मोल्ड के कोर्स को, plastic mould के डिजाइन के कोर्स को अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। थर्टी डेज का कोर्स है, ऑनलाइन लाइव लेक्चर का, ठीक है। पाँच सौ रुपये इसकी रजिस्ट्रेशन फीस है फॉर ज्वाइनिंग द कोर्स। मैं आपको मैक्सिमम टेन स्टूडेंट लेता हूँ, इससे ज़्यादा मैं स्टूडेंट लेता नहीं हूँ, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो आसानी से। और double eight seven one five double one nine seven five पे आप मुझे मैसेज कीजिए whatsapp पे और ज्वाइन कर दी, कर लीजिए। और साथ में आप मैं जैसे आप मुझे मैसेज करोगे मैं आपको उसकी डिटेल सेंड कर दूँगा, ठीक है। कोर्स की डिटेल, सिलेबस और साथ में जो भी, अ, डिटेल होती है वो सभी, ठीक है। चलिए तो, अ, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।